नमस्कार, मैं हूं सत्यपाल और आप देख रहे हैं CWB Hindi News. आज 17 जनवरी 2023 मंगलवार। आइए सबसे पहले एक नजर डालते हैं दिन भर की सुर्खियों पर। महिंद्रा एंड महिंद्रा ने अपनी पहली इलेक्ट्रॉनिक कार XUV 400 के प्राइस अनाउंस किए। पंद्रह लाख निन्यानवे हजार रुपये में मिलेगी चार सौ छप्पन किलोमीटर की रेंज। 26 जनवरी से चौंतीस शहरों में होगी बुकिंग शुरू। मारुति की गाड़ियां खरीदना हुआ महंगा, कंपनी ने गाड़ियों की कीमत में एक दशमलव एक प्रतिशत का किया इजाफा। 22 महीने के निचले स्तर पर थोक महंगाई, दिसंबर में थोक महंगाई चार दशमलव नौ पाँच प्रतिशत पर आई, खाने पीने का सामान हुआ सस्ता। फिर ऑल टाइम हाई पर पहुंचा सोना सत्तावन हजार के करीब, तो वहीं चांदी उनहत्तर हजार के पार निकली। सरकारी नौकरी अपडेट, एलआईसी ने सहायक प्रशासनिक अधिकारी के 300 पदों पर निकाली भर्ती, कैंडिडेट्स 31 जनवरी तक करें अप्लाई। सरकारी नौकरी अपडेट, माध्यमिक शिक्षा निदेशक कार्यालय राजस्थान में 9,712 पदों पर होगी भर्ती, आवेदन की आखिरी तारीख 1 मार्च 2023। देश में मेडिकल व इंजीनियरिंग प्रवेश परीक्षाओं की तैयारी के लिए विख्यात Allen career institute private limited ने अपने नए सत्र में एडमिशन की घोषणा की। बैच जनवरी माह से होंगे प्रारंभ। बेंगलुरु में प्रियंका गांधी की रैली, राज्य में सत्ता आने पर परिवार की महिला मुखिया को दो हजार रुपये महीना देने का ऐलान। और अब खबरें विस्तार से। मौसम अपडेट, प्रदेश में दूसरे दिन भी पारा गिरा, बालसमंद में पारा माइनस शून्य दशमलव दो पर पहुंचा। उत्तर पश्चिमी शीत हवाओं के चलते प्रदेश में लगातार दूसरे दिन भी कई स्थानों पर पाला पड़ रहा है। वह न्यूनतम पारा जमाव बिंदु पर पहुंच गया। प्रदेश के हिसार जिले में बालसमंद में रात सबसे ठंडी रही। बालसमंद का न्यूनतम तापमान माइनस शून्य दशमलव दो डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। बालसमंद के बाद महेंद्रगढ़ का माइनस शून्य दशमलव चार डिग्री सेल्सियस के साथ प्रदेश में सबसे ठंडा रहा। पाला गिरने से किसानों की धड़कनें बढ़ गई है। लगातार पाला गिरने से सरसों तथा सब्जियों को नुकसान होने का अंदेशा बना हुआ है। उधर दिन भर चली शीत लहरों ने ठिठुरन बढ़ा दी है। दिन में अच्छी धूप खिलने के बावजूद भी शीत लहरों ने लोगों की कंपकपी छुटाई हुई है। Haryana राज्य में मौसम आमतौर पर 18 जनवरी तक आमतौर पर शुष्क रहने की संभावना जताई है। इस दौरान दिन के समय तापमान में हल्की बढ़ोतरी दर्ज होने की संभावना है, परंतु 19 जनवरी से पश्चिमी विक्षोभ के आंशिक प्रभाव से हवा उत्तर पश्चिम से पूर्व होने तथा आंशिक बादलवाई संभावित होने से रात्रि तापमान में फिर से बढ़ोतरी दर्ज होने की संभावना बनी हुई है। ई टेंडरिंग का विरोध, पंचायत मंत्री देवेंद्र बबली ने दी सफाई, सरपंचों से मांगा सहयोग। ई टेंडरिंग के विरोध में सरपंचों द्वारा बीते दिन छेड़े गए प्रदेश स्तरीय आंदोलन के बाद अब विकास एवं पंचायत मंत्री देवेंद्र सिंह बबली सामने आए हैं। उन्होंने आंदोलन कर रहे सरपंचों के नाम एक वीडियो संदेश जारी किया है। मंत्री देवेंद्र सिंह बबली ने पंचायत प्रतिनिधियों के नाम दिए गए अपने खुले संदेश के माध्यम से आह्वान करते हुए कहा है कि कार्य प्रणाली में बदलाव जनता की भलाई के लिए ही किया गया है। उन्होंने कहा है कि जहाँ भी विकास कार्य के लिए टेंडर लगेगा और जहाँ भी कार्य होगा वहां पर उससे संबंधित बोर्ड लगाया जाएगा, जिस पर कार्य का नाम, उसकी लागत, उसकी टेंडर आईडी और कौन कौन अथॉरिटी है, जैसे कि सरपंच, ग्राम सचिव आदि सबके नाम लिखे जाएंगे। इससे विकास कार्य और अधिक पारदर्शिता के साथ होंगे। उन्होंने कहा कि नई व्यवस्था से कोई भी ग्रामवासी ऑनलाइन उस टेंडर की डिटेल्स निकलवा सकेगा और उसमें देख सकेगा कि इस कार्य में क्या क्या काम करवाए गए हैं और क्या क्या सामग्री लगाई गई है। उन्होंने कहा कि सरपंचों की तरह वे भी एक जनप्रतिनिधि हैं, हम जनता के सेवक हैं। सरकार जो कि बदलाव ला रही है वह जनता की सुविधा के लिए ही ला रही है ताकि कार्य में और अधिक पारदर्शिता व जवाबदेही आ सके। पोर्टल पर आया नया ऑप्शन, रेफरेंस नंबर गुम होने पर आधार कार्ड से निकलवा सकेंगे आयुष्मान कार्ड। प्रदेश सरकार चिरायु योजना के तहत एक लाख अस्सी हजार रुपए से आमदनी से नीचे वाले पात्र परिवारों के आयुष्मान कार्ड बना रही है। आयुष्मान बनवाने के बाद रेफरेंस नंबर गुम हो जाने के कारण बहुत से परिवार अपना आयुष्मान कार्ड डाउनलोड नहीं कर पा रहे थे, लेकिन अब पोर्टल पर नया ऑप्शन आ गया है। रेफरेंस नंबर गुम होने के बाद भी लोग अपने आधार कार्ड से अपना आयुष्मान कार्ड डाउनलोड कर सकेंगे। अब लोग बिना रेफरेंस नंबर के अपने आधार कार्ड से ही अपना आयुष्मान कार्ड डाउनलोड कर पाएंगे। अब download card with Aadhaar card सुविधा सीएससी सेंटर को दे दी गई है। अब आधार कार्ड से लोग आयुष्मान कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। सीएससी संचालकों को एक कार्ड डाउनलोड करने पर बीस रुपए का चार्ज दिया जाएगा। पात्र परिवार किसी भी सीएससी सेंटर, आशा वर्कर, आयुष्मान केंद्र से अपना आयुष्मान कार्ड बनवा सकते हैं तथा स्वयं भी अपना आयुष्मान कार्ड बनवा सकते हैं। पेट्रोल डीजल की कीमतों को लेकर शैलजा ने केंद्र सरकार को घेरा, बोली तेल कंपनियों को मुनाफा कमाने की दी जा रही है खुली छूट। अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के महासचिव एवं पूर्व केंद्रीय मंत्री कुमारी शैलजा ने कहा है कि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में क्रूड के दाम लगातार गिर रहे हैं। इसके बावजूद केंद्र सरकार लोगों को महंगे दाम पर पेट्रोल डीजल बिकवा रही है। तेल कंपनियों को मुनाफा कमाने की खुली छूट दी जा रही है। तेल कंपनियां और केंद्र सरकार आपसी साठगांठ से लाखों करोड़ों रुपए सिर्फ पेट्रोल डीजल की बिक्री से कमाने में लगी हुई है, जबकि लोगों के व्यापार, रोजगार व कामकाज बढ़ने के बजाय घाटे में चल रहे हैं। कुमारी शैलजा ने कहा कि जून 2022 में कच्चा तेल नौ हजार तीन रुपए प्रति बैरल यानी करीब सत्तावन रुपए प्रति लीटर था, जो कि जनवरी 2023 में छह हजार दो सौ बाईस रुपए प्रति बैरल यानी करीब उनतालीस रुपए प्रति लीटर पर पहुंच गया है। फिर भी सात महीने से भाजपा की अगुवाई वाली केंद्र सरकार के इशारे पर ही पेट्रोल डीजल के दाम स्थिर बने हुए हैं। कच्चा तेल सस्ता होने से केंद्र सरकार और तेल कंपनियां अतिरिक्त कमाई करने में जुटी हुई है। कुमारी शैलजा ने कहा कि मार्च 2014 में एलपीजी के घरेलू सिलेंडर की कीमत की बात करें तो सिर्फ चार सौ दस रुपए थी, जो कि अब बढ़कर एक हजार बासठ रुपए के पार जा पहुंची है। घरेलू गैस सिलेंडर के दाम लगातार बढ़ने से हर घर पर आर्थिक बोझ पड़ रहा है। देश में करोड़ों गरीब परिवार ऐसे हैं जिन्होंने गैस के दाम बढ़ने से अपने सिलेंडर भरवाने बंद कर दिए हैं और महिलाओं को फिर से धुएं में खाना बनाना पड़ रहा है। पुलिस कर्मचारियों के लिए खुशखबरी, लगातार ड्यूटी देने वाले कर्मियों को मौके पर ही उपलब्ध कराया जाएगा भोजन। Haryana के गृह मंत्री अनिल विज ने कहा है कि राज्य में आंदोलन या फिर अन्य किसी प्रकार के लंबे समय तक कार्यक्रम में ड्यूटी देने के लिए अब पुलिस अधिकारियों या कर्मचारियों को विभाग द्वारा मौके पर ही भोजन उपलब्ध करवाया जाएगा। इस संबंध में अनिल विज ने प्रदेश के गृह विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव को आवश्यक कार्रवाई शीघ्र अतिशीघ्र करने के लिखित निर्देश जारी कर दिए हैं। अनिल विज ने बताया कि अक्सर देखने में आता है कि पुलिस अधिकारियों व कर्मचारियों को आंदोलन या फिर किसी अन्य कार्यक्रम के दौरान लंबे समय तक वहां ड्यूटी करनी पड़ती है, जिसे छोड़ वह खाना खाने के लिए थाने या फिर किसी अन्य जगह नहीं जा पाते, जिस कारण से ऐसे अधिकारियों व कर्मचारियों को कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा।
डीएलएड प्रवेश वर्ष 2016 से 2019 तक के छात्र अध्यापकों को दिए गए विशेष अवसर की बढ़ाई गई अंतिम तिथि। Haryana विद्यालय शिक्षा बोर्ड द्वारा डीएलएड प्रवेश वर्ष 2016 से लेकर 2019 तक के छात्र अध्यापकों को फरवरी 2023 में संचालित होने वाली परीक्षा में प्रवेश हेतु दिए गए विशेष अवसर की अंतिम तिथि 15 जनवरी 2023 निर्धारित की गई थी, जिसे अब बढ़ाकर 20 जनवरी 2023 कर दिया गया है। डीएलएड प्रवेश वर्ष 2016 से 2019 तक के छात्र अध्यापक जिन्होंने डीएलएड दो वर्षीय कोर्स में दाखिला लिया था और उनका परीक्षा परिणाम प्रथम व द्वितीय किसी भी वर्ष की लिखित परीक्षा में अनुत्तीर्ण होने के कारण परिणाम नॉट फिट फॉर डिप्लोमा रहा या परिणाम किसी कारण से रोक लिया गया था, ऐसे छात्र अध्यापकों को ऑनलाइन आवेदन करने हेतु 20 जनवरी 2023 का समय दिया गया है। संबंधित छात्र अध्यापक अपने मूल शिक्षण संस्थान के माध्यम से बोर्ड की आधिकारिक वेबसाइट www.bseh.org.in पर ऑनलाइन पोर्टल से समय रहते आवेदन कर सकते हैं। Haryana के खिलाड़ियों के लिए ग्रुप सी में तीन प्रतिशत कोटा सभी विभागों में बहाल हो, दीपेंद्र हुड्डा का बड़ा बयान। सांसद दीपेंद्र हुड्डा ने कहा है कि सभी सरकारी विभागों की ग्रुप सी सेवाओं में तीन प्रतिशत खेल कोटा बहाल करने की खिलाड़ियों की मांग जायज़ है और वो उनका पूर्ण समर्थन करते हैं। सरकार खिलाड़ियों की भावनाओं और उनके भविष्य को देखते हुए उनकी मांग को तुरंत माने और पहले की तरह ही खेल कोटा बहाल करने में कोई आनाकानी न करे। उन्होंने कहा कि खिलाड़ी Haryana की पहचान है और इस पहचान को देश विदेश तक पहुँचाने के लिए हुड्डा सरकार ने उम्दा खेल नीति बनाकर लागू की। उन्होंने बताया कि हुड्डा सरकार के समय शुरू की गई Haryana की खेल नीति को देश भर में मिसाल माना जाता है। इस नीति के तहत मेडल विजेता प्रतिभाशाली खिलाड़ियों को सीधे डीएसपी व अन्य सम्मानजनक सरकारी पदों पर नौकरियाँ मिलने के कारण प्रदेश के युवाओं में खेल को कैरियर बनाने का नया जुनून तैयार हुआ था। Haryana के युवा सशक्तिकरण एवं उद्यमिता विभाग के सलाहकार लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड जीएस नैन ने कहा कि श्री विश्वकर्मा कौशल विश्वविद्यालय सुपर ग्रेजुएट तैयार करेगा। इनकी देश और दुनिया में अलग पहचान होगी। उन्होंने इसका श्रेय श्री विश्वकर्मा कौशल विश्वविद्यालय के कुलपति राज नेहरू की प्रतिभा और नवाचारी सोच को दिया। नैन ने कहा कि श्री विश्वकर्मा कौशल विश्वविद्यालय एक आदर्श के मुताबिक भविष्य के लिए काम कर रहा है। उन्होंने मौके और ज़रूरत के हिसाब से अपने आप को बदलने की प्रेरणा भी दी और साथ ही शिक्षा के क्षेत्र में श्री विश्वकर्मा कौशल विश्वविद्यालय को इसका सबसे उत्कृष्ट उदाहरण भी बताया। नैन ने कहा कि विद्यार्थियों की योग्यता और कुशलता को चिन्हित कर उनमें समाज की आवश्यकताओं के अनुरूप परिवर्तन लाना अत्यंत आवश्यक है। श्री विश्वकर्मा कौशल विश्वविद्यालय इस काम को मिशन के रूप में भली भांति कर रहा है। रोहतक में पूर्व केंद्रीय मंत्री वीरेंद्र सिंह बोले, चुनाव से छह महीने पहले बताऊँगा सरकार को कितने नंबर देने हैं। पूर्व गृह राज्य मंत्री सुभाष बत्रा के पिता प्रकाश बत्रा की एक जयंती पर श्रद्धांजलि देने पहुँचे पूर्व केंद्रीय मंत्री वीरेंद्र सिंह ने राजनीति को एक बार फिर गरमा दिया है। कार्यक्रम के बाद पत्रकारों से अनौपचारिक बातचीत में एक सवाल के जवाब में कहा कि Haryana सरकार को इस समय कितने नंबर देने हैं, ये मैं अभी नहीं बताऊँगा। चुनाव से छह महीने पहले पूछ लेना कितने नंबर दूँगा। उन्होंने भारत जोड़ो यात्रा पर कहा कि कांग्रेस सिकुड़ती हुई पार्टी थी, यहाँ तक कि पार्टी का नेशनल करेक्टर भी खतरे में पड़ गया था। राहुल की यात्रा इस बात का प्रतीक है कि कांग्रेस बरकरार रहे। पार्टी को खड़ा करने के लिए राहुल गांधी का प्रयास है और उन्होंने अपने आप को इम्प्रूव भी किया है। भारत जोड़ो यात्रा के अंतिम दिन सभी राजनीतिक दलों को एक मंच पर आने का न्योता दिया गया है। कांग्रेस को लगता है कि पार्टी अकेले भाजपा का मुकाबला नहीं कर सकती, इसलिए यात्रा के अंत में विपक्ष को इकट्ठा करने की कोशिश है। पूर्व केंद्रीय मंत्री वीरेंद्र सिंह ने कहा है कि देश में बेरोजगारी, भ्रष्टाचार, गरीबी अब भी है। ये कुछ ऐसे विषय हैं जिनसे निपटने के लिए सरकार ने काम भी किया, लेकिन अभी भी समस्या यूं की यूं खड़ी है। भूपेंद्र हुड्डा और ओम प्रकाश चौटाला के मिले हाथ, Haryana की सियासत में कयासों का दौर शुरू। Haryana के पूर्व गृह राज्य मंत्री सुभाष बत्रा ने अपने पिता प्रकाश बत्रा की 104वीं जयंती पर रोहतक में कार्यक्रम का आयोजन किया। कार्यक्रम की विशेषता यह रही कि सभी दलों के नेता एक जगह इकट्ठा हुए। पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा, पूर्व मुख्यमंत्री ओम प्रकाश चौटाला और पूर्व केंद्रीय मंत्री वीरेंद्र सिंह डूमरखा, आम आदमी पार्टी से राज्यसभा सांसद सुशील गुप्ता, मेयर मनमोहन गोयल, पूर्व मंत्री मनीष ग्रोवर, जयप्रकाश, पूर्व सांसद कैप्टन इंद्र सिंह, बलवंत मायना सहित दिग्गज नेता कार्यक्रम में शामिल हुए और सभी ने प्रकाश बत्रा को श्रद्धांजलि अर्पित की। हालांकि कार्यक्रम गैर राजनीतिक था, लेकिन संबोधन करने वाले नेताओं ने सरकार को जमकर घेरा। वहीं कार्यक्रम में पहुंचने पर भूपेंद्र सिंह हुड्डा और ओम प्रकाश चौटाला के हाथ भी मिले। वीरेंद्र सिंह ने चौटाला के पैर छुए तो वहीं आशीर्वाद लिया। सुभाष बत्रा ने कार्यक्रम में पहुंचने पर नेताओं का आभार जताया। कार्यक्रम में पूर्व मुख्यमंत्री ओम प्रकाश चौटाला ने कहा कि मैंने लगभग एक सौ बावन देशों की यात्रा की है, लेकिन सामाजिक ताने बाने के मामले में भारत सर्वोपरि है। उन्होंने कहा कि मौजूदा सरकार भाईचारे को तोड़ने का प्रयास कर रही है और अब सामाजिक भाईचारे को बनाए रखने की आवश्यकता है। इस मौके पर विधायक बीबी बत्रा, पूर्व विधायक आनंद सिंह दांगी, पूर्व विधायक संत कुमार, पूर्व मंत्री कृष्णमूर्ति हुड्डा, सतपाल सांगवान और पूर्व स्पीकर कुलदीप शर्मा भी मौजूद रहे। सरकारी स्कूलों में विद्यार्थियों की अध्यापक करेंगे दो बार स्वास्थ्य जांच, अध्यापकों को स्वास्थ्य जांच के लिए दिया जाएगा प्रशिक्षण। सरकारी स्कूलों में अध्यापक विद्यार्थियों की स्वास्थ्य की जांच दो बार करेंगे। इसके लिए अध्यापकों को विशेष तरह का चिकित्सा प्रशिक्षण दिया जाएगा। इससे वह विद्यार्थियों के स्वास्थ्य की जांच कर सकेंगे। हर स्कूल में दो अध्यापकों को हेल्थ एंड वेलनेस एम्बेसडर बनाया जाएगा। दोनों ही अध्यापकों को चिकित्सा प्रशिक्षण देकर तैयार किया जाएगा, जो चिकित्सा टीम के साथ विद्यार्थियों के स्वास्थ्य की जाँच करेंगे। इस दौरान अध्यापक विद्यार्थियों के शरीर में पाई जाने वाली कमियों की रिपोर्ट भी तैयार करेंगे। इसके तहत स्कूल के हेल्थ एंड वेलनेस एम्बेसडर और चिकित्सक टीम विद्यार्थियों की आंखों, दांत, वजन, ऊंचाई और हीमोग्लोबिन की जांच की जाएगी। विद्यार्थियों में मिलने वाली स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं को विभाग को विभाग के अवसर पोर्टल पर अपलोड भी करना होगा, ताकि विद्यार्थियों को स्वास्थ्य उपचार उपलब्ध हो सके, जो साल में दो बार विद्यार्थियों के स्वास्थ्य की जांच करेंगे। यह प्रशिक्षण स्कूल के विज्ञान, गृह विज्ञान, शारीरिक शिक्षा और गणित विषय के अध्यापकों को दिया जाएगा। यमुनानगर कोर्ट्स जॉब अपडेट, चपरासी, स्वीपर व प्रोसेस सर्वर के पदों पर निकली भर्ती, अनपढ़ से लेकर दसवीं पास उम्मीदवार करें आवेदन। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज यमुनानगर में चपरासी व प्रोसेस सर्वर के पदों पर भर्ती के लिए आवेदन मांगे गए हैं। यह भर्तियां कॉन्ट्रैक्ट आधार पर की जाएंगी। जो भी उम्मीदवार इन पदों के लिए इच्छुक हैं वह अपने आवेदन भेज सकते हैं। पुरुष या फिर महिला, जो भी उम्मीदवार इच्छुक है वह अपने आवेदन भारतीय डाक के माध्यम से भेज सकता है। आवेदन करने की अंतिम तिथि तीस जनवरी दो हजार तेईस तय की गई है। वहीं इंटरव्यू की तिथि की बात करें तो चौदह फरवरी से लेकर एक मार्च दो हजार तक इंटरव्यू चलेंगे। वहीं चपरासी के पदों के लिए उम्मीदवार का आठवीं पास होना आवश्यक है, जबकि प्रोसेस सर्वर के पदों के लिए उम्मीदवार दसवीं पास होने चाहिए। वहीं स्वीपर यानी पीएन के पदों के लिए अनपढ़ से लेकर दसवीं पास कोई भी उम्मीदवार आवेदन भेज सकता है। किसी भी वर्ग के उम्मीदवार को कोई भी आवेदन शुल्क जमा नहीं करना होगा, यानी ये भर्तियां निःशुल्क फ्री है। न्यूनतम आयु की बात करें तो 18 वर्ष और अधिकतम आयु 42 वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। इन पदों के लिए आपको ऑफलाइन आवेदन भेजने होंगे। Haryana में ग्रुप डी की नौकरियों के लिए संयुक्त पात्रता परीक्षा यानी सीईटी चार व पाँच मार्च या दस व ग्यारह मार्च को होना संभावित है। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने यदि इन तारीख में किसी भी तरह का बदलाव करने की इच्छा जाहिर की तो इनमें बदलाव भी हो सकेगा। ग्रुप सी की नौकरियों के लिए संयुक्त पात्रता परीक्षा का अगला चरण इसी साल सितंबर अक्टूबर में किया जाएगा। Haryana एसएससी ने इकतीस मार्च दो हज़ार चौबीस तक लगभग पैंसठ हजार सरकारी भर्तियां करने का लक्ष्य निर्धारित किया है। Haryana कर्मचारी चयन आयोग की तरफ से इस बार परीक्षा का पैटर्न भी बदला जा रहा है, तो वहीं सीईटी की परीक्षा में Haryana से जुड़े पच्चीस प्रतिशत सवाल पूछे गए हैं, लेकिन आगे होने वाली परीक्षाएं जॉब ओरिएंटल होंगी। उदाहरण के लिए जेई सिविल की परीक्षा में 50 प्रतिशत सवाल इंजीनियरिंग से जुड़े हुए पूछे जाएंगे, जबकि 40 प्रतिशत सवाल अन्य विषयों से होंगे। सब इंस्पेक्टर की भर्तियां करने का आयोग के पास अभी तक कोई प्रस्ताव नहीं पहुंचा है। आयोग के पास पाँच हजार पुरुष व एक हजार महिला कांस्टेबल की भर्ती का मांग पत्र आया हुआ है। इनकी भर्ती पर लगी रोक जनवरी के आखिरी में या फिर फरवरी शुरू होने तक हट सकती है। 18 जनवरी यानी कल हिमाचल आएगी भारत जोड़ो यात्रा। राहुल गांधी कांगड़ा के इंदौरा में काठगढ़ महादेव मंदिर में पूजा अर्चना करेंगे। स्वागत की तैयारियां हुई शुरू। कन्याकुमारी से शुरू हुई कांग्रेस के भारत जोड़ो यात्रा 18 जनवरी को हिमाचल आ रही है। यात्रा सुबह सात बजे कांगड़ा जिले के मीलवा से हिमाचल प्रदेश में प्रवेश करेगी। यहाँ पर फ्लैग हैंडओवर सेरेमनी होगी। इसके बाद राहुल गांधी सबसे पहले काठगढ़ महादेव मंदिर में पूजा अर्चना कर शिव और मां पार्वती का आशीर्वाद लेंगे। कांगड़ा जिले के इंदौरा उपमंडल में स्थापित काठगढ़ महादेव मंदिर काफी रहस्यमयी है। दावा है कि इस मंदिर में विराजमान शिवलिंग दुनिया का पहला ऐसा शिवलिंग है जो दो भागों में विभाजित है। इसके एक भाग को शिव तो वहीं दूसरे भाग को मां पार्वती का रूप माना जाता है। मंदिर में स्थापित शिवलिंग अष्टकोणीय है। शिव के रूप में पूजे जाने वाले शिवलिंग की ऊंचाई की बात करें तो आठ फीट है। वहीं माता पार्वती के रूप में पूजे जाने वाले हिस्से की ऊंचाई छह फीट है। इस दौरान मुख्यमंत्री सुक्खू और उप मुख्यमंत्री मुकेश अग्निहोत्री के अलावा पार्टी के वरिष्ठ नेता भी मौजूद रहेंगे। शेयर बाजार में गिरावट, सेंसेक्स एक सौ अड़सठ अंक फिसलकर साठ हजार तिरानवे पर बंद, तो निफ्टी भी बासठ अंक गिरा। हफ्ते के पहले कारोबारी दिन शेयर बाजार में गिरावट देखने को मिली। सेंसेक्स एक सौ अड़सठ अंकों की गिरावट के साथ साठ हजार तिरानवे के स्तर पर बंद हुआ। वहीं निफ्टी की बात करें तो बासठ अंक फिसलकर सत्रह हजार आठ सौ पिचानवे के स्तर पर पहुंच गया। सेंसेक्स के तीस शेयरों में से पंद्रह गिरावट में रहे, तो वहीं पंद्रह शेयरों में तेजी देखने को मिली। इन दिनों सोने की चमक लगातार बढ़ रही है और इसी का नतीजा है कि सोना हर दिन नया हाई बना रहा है। सराफा बाजार में सोना छप्पन हजार आठ सौ तिरासी रुपए प्रति दस ग्राम के स्तर पर पहुंच गया है। वहीं चांदी की बात करें तो चांदी में भी बढ़ोतरी दर्ज की गई है और चांदी उनहत्तर हजार एक सौ सड़सठ रुपए प्रति किलोग्राम पर पहुंच गई है। वहीं एक डॉलर का रेट इक्यासी रुपए साठ पैसे के स्तर पर पहुंच गया है। आज खबरों में बस इतना ही। देखते रहिए CWB Hindi News. नमस्कार।